दोस्तों, j om prakash राकेश रोशन के ससुर और अभिनेता ऋतिक रोशन के नाना थे। j om prakash को अ अक्षर से शुरू होने वाली फिल्मों के लिए जाना जाता है। इस वीडियो में हम बताएंगे आखिर क्या थी वो राज की बात जिसकी वजह से j om prakash को अपनी फिल्मों का नाम अ अक्षर से शुरू करना पड़ता था। Jeetendra Reena roy की जोड़ी को लेकर कौन सी फिल्म j om prakash ने 10 वर्षों के अंतराल के बाद बनाई, इस फिल्म के अननोन फैक्ट के बारे में भी इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। इस वीडियो में दी गई सभी जानकारी इंटरनेट आधारित जानकारी है, जिसका 100% सही होने का हम दावा नहीं करते हैं। दोस्तों, निर्देशक j om prakash ने साल 1974 में आई राजेश खन्ना मुमताज की सुपरहिट फिल्म आपकी कसम से बॉलीवुड डेब्यू किया था। फिल्म जबरदस्त हिट रही थी। फिल्म आपकी कसम का राजेश खन्ना और मुमताज पर फिल्माया गया गीत जय जय शिव शंकर कांटा लगे ना कंकर उस वक्त जबरदस्त लोकप्रिय हुआ था।
जय जय शिव शंकर कांटा लगे न कंकर के प्याला तेरे नाम का पिया।
फिल्म आपकी कसम का गीत करवटें बदलते रहे सारी रात हम।
आपकी कसम, आपकी कसम।
और जय जय शिव शंकर आज भी उतने ही लोकप्रिय हैं जितने 1974 में हुए थे। डायरेक्शन से पहले j om prakash को एक निर्माता के रूप में बॉलीवुड में पहचान मिली। निर्माता के रूप में j om prakash ने 1961 में आस का पंछी, 1964 में आई मिलन की बेला, 1966 में आए दिन बहार के, उन्नीस सौ उनहत्तर में आया सावन झूम के फिल्मों का निर्माण किया। 1974 में फिल्म आपकी कसम से निर्देशन के क्षेत्र में कदम रखा। उसके बाद 1975 में आक्रमण, 1977 में अपनापन, आशिक हूँ बहारों का, 1980 में आशा, 1981 में आसपास, 1982 में अपना बना लो, 1983 में अर्पण, 1984 में आखिर क्यों, 1993 में आदमी खिलौना है जैसी फिल्मों का निर्देशन किया। जितेंद्र के लिए j om prakash ने अपनापन, आशा, अर्पण जैसी सुपरहिट फिल्मों का निर्देशन किया। इन तीनों ही फिल्मों में जितेंद्र की अभिनेत्री रीना राय थी। साल 1983 में जितेंद्र और रीना राय के साथ अंतिम बार j om prakash ने फिल्म अर्पण का निर्देशन किया। फिल्म अर्पण के ठीक 10 वर्षों बाद साल 1993 में जितेंद्र और रीना राय की जोड़ी को एक बार फिर j om prakash ने फिल्म आदमी खिलौना में लेकर फिल्म आदमी खिलौना का निर्देशन किया। फिल्म आदमी खिलौना है में Jeetendra Reena राय के अलावा नजर आए गोविंदा, मीनाक्षी शेषाद्री, लक्ष्मीकांत बर्डे, सुलभा देशपांडे और दिलीप ताहिल। j om prakash अपनी फिल्मों में संगीतकार के रूप में लक्ष्मीकांत प्यारेलाल j om prakash की पहली पसंद हुआ करते थे, लेकिन साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म आदमी खिलौना है में लक्ष्मीकांत प्यारेलाल की जगह संगीतकार के रूप में j om prakash ने लिया नदीम श्रवण की जोड़ी को। गीतकार के रूप में j om prakash की पहली पसंद आनंद बख्शी हुआ करते थे, लेकिन साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म आदमी खिलौना है में j om prakash ने गीतकार के रूप में लिया समीर को। फिल्म आदमी खिलौना है के गानों को स्वर दिया कुमार शानू, साधना सरगम, अलका याग्निक, मोहम्मद अजीज, पंकज उधास, सुदेश भोसले। j om prakash के पिता जगत राम आर्य समाज के आचार्य थे। पिता के साथ रहते हुए j om prakash धार्मिक कर्मों में विश्वास रखते थे। वे शिव भक्त भी थे। उन्होंने अपने पनवेल स्थित फार्म हाउस पर शिव मंदिर भी बनवाया हुआ था, जहां हर साल शिवरात्रि पर बड़ी धूमधाम से पूजा की जाती थी। धार्मिक आस्था के चलते j om prakash का मानना था कि अ नाम से शुरू होने वाली उनकी फिल्में हिट होती है। एक दो बार उन्होंने अ नाम के अलावा अन्य नाम से फिल्में बनाई, परंतु फ्लॉप रही। इसीलिए j om prakash ने अपनी फिल्मों का नाम अ अक्षर से ही शुरू किया। उन्नीस सौ तिरानवे में आई Jeetendra Reena राय, गोविंदा, मीनाक्षी शेषाद्री को लेकर बनाई गई फिल्म आदमी खिलौना है j om prakash के निर्देशन में बनने वाली अंतिम फिल्म थी। यदि हमारी यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें। यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को प्रेस कर ऑल पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।